बहुत ही अनुभवी नेता है। बिहार में महादलितों के एकमात्र एक छत्र बड़े नेता हैं जो NDA में शामिल हुए हैं और इससे NDA मजबूत होगा।
mukesh sahani को भी लेके क्या
mukesh sahani, उपेंद्र कुशवाहा भी है लाइन में,
और भी कई नेता हैं, धीरे धीरे करके आएंगे
आगे किसकी
chirag
क्या?
बारी है?
पासवान तो है ही।
विपक्ष चाहे जितना भी एकजुट होने की कोशिश करे तो नेताओं की एकजुटता है, लेकिन इस देश की जनता, इस देशवासी माननीय नरेंद्र मोदी जी को पुनः प्रधानमंत्री बनाने के लिए तीसरी बार एकजुट हो चुकी है। बिहार में 40 की 40 सीट NDA जीतेगी, एक भी सीट महागठबंधन को आने वाला नहीं है। सुपड़ा बिल्कुल महागठबंधन का साफ साफ होगा।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। पिछले दिन बुधवार को दिल्ली में हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन ने यह औपचारिक ऐलान कर दिया कि 2024 का लोकसभा चुनाव उनकी पार्टी बीजेपी के साथ मिलकर लड़ेगी, यानी कि उनकी पार्टी अब NDA का हिस्सा हो चुकी है। महागठबंधन छोड़ने के बाद दिल्ली में दो दिनों से मौजूद जीतन राम मांझी और उनके बेटे संतोष सुमन ने बुधवार को ये बड़ा ऐलान किया। उसके बाद कई तरह की चर्चाएं चलने लगी हैं कि NDA का स्वरूप कब तक तय हो जाएगा। जो अन्य दलों के NDA में शामिल होने की चर्चा चलती है, chirag paswan, mukesh sahani और उपेंद्र कुशवाहा, ये लोग कब तक NDA में शामिल होने का ऐलान करेंगे। इसके अलावा बिहार की राजनीति अभी बहुत गरमाई हुई है, क्योंकि एक तरफ महागठबंधन है जो कि बिहार में विपक्षी दलों का एक बड़ा जुटान कर रहा है। 23 तारीख यानी कल शुक्रवार को बैठक होनी है। आज कई नेता विपक्षी पार्टियों के पटना पहुंच जाएंगे। ऐसे में NDA कब तक बनकर बिहार में तैयार हो जाएगा। 40 लोकसभा की सीटें हैं, उस पर जीतना बेहद जरूरी है। और इसको लेकर nityanand rai जब दिल्ली से पटना पहुंचे, जो कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं, बीजेपी के बड़े नेता हैं, अमित शाह और जीतन राम मांझी की जब मुलाकात हुई तो उस दौरान वो भी वहां पर मौजूद थे। पटना में आने पर उनसे कई सवाल किए गए, जिसमें बैठक को लेकर भी और बिहार में NDA के स्वरूप को लेकर भी, यानी चिराग, सहनी और कुशवाहा कब तक NDA का हिस्सा बन जाएंगे। इन तमाम सवालों पर nityanand Rai ने क्या कुछ जवाब दिया है, मुस्कुराते हुए जवाब दिया है, वो पहले आप सुनिए।
सबसे पहले तो पटना की इस पावन भूमि पर जी ट्वेंटी हो रहा है, यहाँ आए हुए सभी अतिथियों का बिहारवासियों की ओर से अभिनंदन है। और जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जी ट्वेंटी पूरे दुनिया में जो जी ट्वेंटी का मकसद है, मतलब है, उसको चरितार्थ कर रहे हैं। और तेईस तारीख को यहाँ जो महागठबंधन के घटकों और अन्य घटकों जो सबके एकीकरण की बात करने की बात लोग कर रहे हैं, मैं जैसा मैं सुन रहा हूँ। देखिए, विपक्ष चाहे जितना भी एकजुट होने की कोशिश करे तो नेताओं की एकजुटता है, लेकिन इस देश की जनता, इस देशवासी माननीय नरेंद्र मोदी जी को पुनः प्रधानमंत्री बनाने के लिए तीसरी बार एकजुट हो चुकी है और भारी बहुमत के साथ, पिछली बहुमत से भी, पिछली संख्या से भी बड़ी संख्या के साथ बहुत ही एक सशक्त सरकार फिर माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देशवासी बनाएंगे, बिहारवासी बनाएंगे। और बिहार में 40 की 40 सीट NDA जीतेगी, एक भी सीट महागठबंधन को आने वाला नहीं है।
इधर देखिए सर।
सुपड़ा बिल्कुल महागठबंधन का साफ साफ होगा।
मांझी जी मिले हैं।
बैठक को लेकर नीतीश कुमार काफी खुश हैं।
मांझी जी मिले हैं सर,
मांझी जी आज NDA में शामिल
तेजस्वी यादव भी खुश है,
आप भी साथ में
हो गए हैं।
क्या कहेंगे?
थे जब मुलाकात हुई।
और मांझी जी
ये में माननीय जीतन राम मांझी जी की पार्टी हम, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष अब संतोष जी हैं, आज NDA में शामिल हो गए हैं। खुशी की बात है, NDA उनके आने से मजबूत होगी। बहुत ही अनुभवी नेता है, बिहार में महादलितों के एकमात्र एक छत्र बड़े नेता हैं जो NDA में शामिल हुए हैं और इससे NDA मजबूत होगी।
सर आप लोगों के
आगे किसकी बारी है? mukesh sahani को मिलेगी क्या साथ में?
mukesh sahani, उपेंद्र कुशवाहा भी है लाइन में, chirag
और भी कई नेता हैं, धीरे धीरे करके आएंगे क्या?
आगे किसकी बारी है?
पासवान तो है ही।
जब होगा तो आपको पता चल जाएगा, फिर बता देंगे।
आप लोगों को लेकर तेजस्वी यादव ने कहा।
आज विश्व रिकॉर्ड।
तो अभी आपने सुना केंद्रीय गृह राज्य मंत्री nityanand rai को दिल्ली से देर रात पिछले दिन पटना लौटे थे और उसी दौरान उन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया, चाहे महागठबंधन की बैठक को लेकर हो, विपक्षी एकता की जो पहल नीतीश कुमार ने की उसको लेकर हो, या फिर जीतन राम मांझी के NDA में शामिल होने को लेकर हो, या फिर चिराग-सहनी और कुशवाहा के NDA का हिस्सा बनने को लेकर हो, तमाम सवालों का उन्होंने जवाब दिया है। लेकिन जो तीन अन्य सहयोगियों के NDA में शामिल होने की सवाल थी, चिराग-सहनी और कुशवाहा कब तक, इस पर उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं कहा, लेकिन मुस्कुराते हुए इशारा किया कि जल्द ही आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। अब देखना है कि वो समय कब आता है और समझौता किस तरीके का बनता है। बिहार में 40 लोकसभा की सीटें हैं और इन 40 लोकसभा की सीटों पर बीजेपी कितने पर लड़ती है और अन्य जो सहयोगी दल बीजेपी के साथ बिहार में आ रहे हैं उनको आखिर बीजेपी क्या देती है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
Live Bihar,
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।